चटपटा
तो दोस्तों आप देख सकते हैं samosa बिल्कुल रेडी हो चुका है और चटनी भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ये रहा चटनी और ये रहा samosa. आज नमस्कार दोस्तों, मेरा एक न्यू ब्लॉग में फिर से आज आपका स्वागत है। तो दोस्तों अभी अभी मैं तुरंत हटिया से आया हूँ और आने के बाद थोड़ा सा भींग भी गए थे, बहुत ज़्यादा बारिश भी हो रहा था आज। तो आज बारिश का मौसम है दोस्तों, तो हम आ करके घर में देख रहे हैं रिंकी कुछ बनाने के लिए यहाँ पे तैयार करके रखी है और भाभी भी कुछ तैयार रखी है। तो अभी हम लोग क्या बना रहे हैं?
samosa और चटनी।
अच्छा, samosa और चटनी बन रहा है दोस्तों। मौसम भी बिल्कुल लाजवाब है और इस मौसम में थोड़ा सा कुछ चटपटा खाने का मन करता है, तो आज samosa और चटनी बन रहा है। तो चलिए दोस्तों आप लोगों को दिखाते हैं। भाभी अभी मैदा को सानेगी और इसमें आप दिए तो रिफाइन दिए, क्या क्या डाले इसमें?
सान रहे। नहीं दिए दे दीजिए। अजवाइन और नमक डालें।
अच्छा, इसमें और नमक डाला गया, अजवाइन जिसको कहते हैं, कोई कोई जवाइन भी बोलता है, तो अजवाइन और नमक इसमें डाले हैं और थोड़ा सा इसमें हम रिफाइन डालेंगे।
हम्म।
और इधर रिंकी क्या कर रही है, मसाला भूनने का तैयारी हो रहा है दोस्तों।
मसाला भून रहे तेल में।
तो आप देख पा रहे हैं, डालिएगा उसमें मसाला। लगभग पंद्रह से बीस मिनट तक इसको भूनना है पहले। जब ये बहुत अच्छी तरह से भून भुना जाएगा उसके बाद इसमें आलू को डाल देना है। तो दोस्तों मसाला हमारा बिल्कुल भुजा चुका है और इसमें अब हम आलू को डालेंगे। डालिए आलू डालिए। और आलू को डाल करके इसको और धीरे धीरे ऐसे करके गिलास से हम इसको, ऐसे क्या होगा कि बिल्कुल ये मिल जाएगा। और मिलने के बाद थोड़ा देर तक इसको फिर भूनना है और भुनाने के बाद जब अच्छा तरह से भुना जाएगा तो फिर इसको नीचे उतार लेना है दोस्तों। तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैदा हमारा सान करके हम रेडी रखे हैं इसको, और हमारा मसाला भी बन चुका है, बिल्कुल ए वन का मसाला है। टेस्ट करके भी इसको हम देखें, बहुत स्वादिष्ट बना है मसाला। और दोस्तों चटनी के लिए ये जो प्रेशर कुकर में हम दिए थे सीजने के लिए, टमाटर जो सीजने के लिए दिए थे, बिल्कुल ये सीज चुका है। और एक पहले इसको हम पहले मिला देते हैं पूरा।
ये बिल्कुल पूरा मिल चुका है। और इसको मिलाने के बाद दिक्कत नहीं है। आप बड़ा समोसा खाना चाहें तो बड़ा बना सकते हैं, छोटा समोसा खाना चाहें तो छोटा बना सकते हैं। अपने हिसाब से इसको आप गोल गोल बना सकते
सूखा मैदा दे
हैं। हम्म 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 ला तो थोड़ा सा ला बेटा, ऐसे करके कटिंग कर देना है।
सूखा मैदा
बीच में आधा उधर रखना है, आधा इधर रखना है, बीच में कटिंग कर देना। ऐसे बिल्कुल बनाना है इसको ऐसे।
लाते।
अब इसको पानी लगाना है। देखिए रिंकी जी भी कर पा रही हैं। और बिल्कुल इसको ऐसे बना लेना है, ऐसे करके ऐसे बना लेना है इसमें। और इसमें ऐसे करके मसाला डाल देना है। और मसाला डालने के बाद फिर इसको ऐसे करके पानी इसमें लगाना है चारों तरफ। और पानी लगाने के बाद इसको फोल्ड करके ऐसे करके इसको दबा देना है दोस्तों। तो आप देख सकते हैं ये बिल्कुल समोसा बन चुका है। आप यहाँ भी देख सकते हैं ऐसे करके। और रिंकी जी भी देखिए, थोड़ा सा हमसे तो अच्छा नहीं, आपका अच्छा थोड़ा सा नहीं बना है, लेकिन हाँ बना चुकी है, लेकिन थोड़ा ये देखिए दोस्तों, ये सो जा रहा है, ये खड़ा है, यही प्रॉब्लम है। तो इसको थोड़ा सा अच्छा से दबाना है, तब फिर यहाँ ऐसे करके फिर सजा करके और समूचे में रख देना है थाली पे, ऐसे करके बना बना के और पूरा थाली में रख देना दोस्तों। तो फिर बनाते हैं। अभी लगभग आधा घंटा इसको पहले बनाने में लगेगा, उसके बाद फिर इसको छानते हैं। रिफाइन गर्म होने के बाद इसमें हम मैदा को डाल देंगे। डालिए, हाँ, अब मैदा को डालने के बाद और निकाल लिए हैं। और टमाटर जो हम सिझाए थे इसको इसको भी बिल्कुल दाल की तरह पतला कर दिए हैं और पूरा मिला करके इसको यहाँ पे रख लिए हैं। अब इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे रिफाइन, रिफाइन और रिफाइन डालने के बाद, हाँ बस बस रिफाइन डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हम डालेंगे पंचफोरन। इसको हम मिला करके रखे हैं, इसको हम डाल देंगे इसमें। अब हम मैदा को डाल सकते हैं और पूरा बढ़िया से इसको पहले इसमें पानी भी डाल सकते हैं, जैसे थोड़ा पतला हो जाए। हल्दी इसको डाल दिए कलर होने के लिए, तो ये बिल्कुल स्वादिष्ट लगेगा, घर का हल्दी है। उसके बाद दोस्तों इसमें जलजीरा भी थोड़ा सा हम डाल सकते हैं, थोड़ा सा खट्टा मीठा लगेगा। तो बस थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा चीनी भी इसमें डाल सकते हैं। अब आप देख सकते हैं चटनी हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो दोस्तों आप देख सकते हैं samosa बिल्कुल रेडी हो चुका है और चटनी भी बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो ये रहा चटनी और ये रहा samosa. आज बहुत अच्छा और बहुत टेस्टी है दोस्तों, एक बार आप भी खा करके देखिए और अब हम लोग भी टेस्ट करके देखेंगे। तो दोस्तों आज का वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और इसी तरह का ब्लॉग देखने के लिए हमारे चैनल को और अधिक से अधिक मेरे वीडियो को आप शेयर कीजिए और अंतिम तक देखिए दोस्तों। तो आज तक के लिए इतना ही, तब तक के लिए बाय।